Hello everyone, this is Ramkewal and you are watching Skitsal tutorial. इस वीडियो में हम बात करेंगे class 11 के थर्ड चैप्टर की। प्रोज सेक्शन का ये थर्ड चैप्टर है। दो चैप्टर मैंने हिंदी अनुवाद कर दिया है, तीसरे चैप्टर का हम हिंदी अनुवाद करेंगे। कुछ बच्चों को हमारे चैनल का नाम याद रखने में दिक्कत होती है, प्रोनाउंस करने में भी दिक्कत होती है, तो अगर किसी को बताना चाहते हैं और कोई सर्च नहीं कर पा रहा है तो वो मेरे नाम से भी सर्च कर सकता है। अगर आप Ramkewal लिख कर के सर्च करते हैं, Ramkewal Sir English लिख कर के सर्च करते हैं, तब भी आपको कंटेंट मिल जाएगा और आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। ये इन्फॉर्मेशन थी। अब बात करते हैं इस चैप्टर की। The ant and the grasshopper एक बहुत ही फेमस स्टोरी है, मोरल स्टोरी, जिसमें आपको ये पता चलता है कि जो मेहनत करता है उसको अच्छा फल मिलता है और जो आलस दिखाता है और अपना समय बर्बाद करता है उसको पनिशमेंट मिलती है। उस कहानी में चींटी <clears throat> गर्मी के समय में हमेशा काम करती हुई नज़र आती है और जो ग्रासहोपर होता है यानी कि टिड्डा, वो मस्ती करता है, अच्छे दिन होते हैं तो उसको कल की फिक्र ना करते हुए कोई चिंता नहीं रहती है। लेकिन जब समय बदलता है और सर्दियों का मौसम आता है तो वहीं जहाँ चींटी आराम कर रही होती है, इसको खाने के लाले पड़े होते हैं। तो ये काफ़ी फेमस है, आप उसके बारे में जानते भी होंगे, सुने भी होगा आपने और पढ़ा भी होगा। ये कहानी उसके ठीक अपोजिट है और जो राइटर हैं मिस्टर डब्ल्यू एस मॉगम, वो एक बहुत ही अच्छा और सुंदर चित्रण करते हैं कि कई बार ऐसा होता है कि हमेशा हार्ड वर्क को रिवार्ड नहीं मिलता है, ठीक है। लेकिन ये कहानी ये दिखाती है कि सच्चाई के रास्ते पर चलना बहुत ही मुश्किल होता है और हर किसी के बस की बात नहीं है कि वो सत्य को फॉलो कर सके। अगर आप सत्य को फॉलो करना चाहते हैं तो अपने मन में ये बना करके रखिए कि सच्चे रास्ते पर चलेंगे तो मुसीबतें तो आनी तय है। चलिए, डब्ल्यू एस मॉगम का पूरा नाम है विलियम समरसेट मॉगम। ये बहुत ही प्रसिद्ध नॉवेलिस्ट हुए हैं। इनका जन्म 1871 में हुआ था, ठीक है। काफ़ी चीज़ें हैं, इन्होंने बहुत सारे ड्रामाज और शॉर्ट स्टोरीज़ भी लिखा है। वो भारत भी आए थे इन 1938 और बहुत ज़्यादा ये भारतीय संस्कृति और दर्शन में इन्होंने बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाया था। भारत की जो फिलॉसफी है, हिंदू फिलॉसफी या फिर कह सकते हैं सनातन धर्म की जो फिलॉसफी है, उसमें इनको इंटरेस्ट आया था, कुछ अच्छा लगा था, क्योंकि जो अच्छा लगता है उसी में इंटरेस्ट आता है।
वो इंसानों को बहुत अच्छे से समझते थे और काफ़ी ज़्यादा फेमस थे। उनकी बहुत सारी राइटिंग्स हैं। उनका पहला जो नावल था उसका नाम बता दूं, ऑफ ह्यूमन बॉन्डेज। ये उनका पहला नावल था जो पब्लिश हुआ था और ये एक तरह से ऑटोबायोग्राफिकल था। ऑटोबायोग्राफी और बायोग्राफी में अंतर आपको बता दूं, बायोग्राफी होती है जिसमें हम किसी और का जीवन चित्रण करते हैं और ऑटोबायोग्राफी होती है जिसमें हम खुद का जीवन चित्रण करते हैं, मतलब राइटर के खुद की ज़िंदगी की घटनाएं होती हैं। उनके दूसरे नावल भी हैं जो बहुत ज़्यादा फेमस हुए थे, the moon and the sixpence, दूसरा है केक्स एंड एले, तीसरा द पेंटेड वेल और चौथा द रोजर्स एज। ठीक है, इस शॉर्ट stories are collected in 3 volumes under the title the complete stories of Somerset Maugham. इस नाम से ये टाइटल रखा गया था और इसमें सारे शॉर्ट स्टोरीज को कलेक्ट किया गया था 3 वॉल्यूम्स में। बहुत ही साधारण भाषा में लिखते थे, उनकी राइटिंग सिंपल थी, लैंग्वेज भी सिंपल था। ठीक, <clears throat> चलिए बात करते हैं लेसन के बारे में। लिखते हैं when I was a very small boy. इस कहानी के बारे में आपको बता दूं कि इसमें दो भाई हैं, टॉम रैमसे और जॉर्ज रैमसे। ठीक, इन दोनों की कहानी है जिसमें से एक आलसी है और एक हार्ड वर्किंग है। क्या होता है, कैसे, यही आपको जानना है। ठीक, तो when I was a very small boy I was made to learn by heart certain of the fables of La Fontaine and the moral of each was carefully explained to me. Writer बताते हैं कि जब मैं बहुत छोटा था, small boy, I made to learn by heart certain of the fable, मुझे कुछ फेबल्स यानी कि कहावतें और कहानियाँ जो ला फॉन्टेन की थी उसको मन से पढ़ने का, दिल से पढ़ने का मौका मिला और मुझे कहा गया कि मैं इसको मन से पढ़ूं और मुझे इसके मोरल्स जो थे, नैतिक जो शिक्षाएं थी, उसको भी अच्छे से सावधानी से समझाया गया, एक्सप्लेन किया गया। Among those I learn was the ant and the grasshopper, और उन्हीं कहानियों में एक कहानी थी the ant and the grasshopper, चींटी और टिड्डे की कहानी, which is devised to bring home to the young the useful lesson that in an imperfect world industry is rewarded and giddiness punished.
जिस कहानी का ये मोटो था या मोरल था, जिसको हम कह सकते हैं कि इस इम्परफेक्ट वर्ल्ड में, इस जो अपूर्ण दुनिया है, जो कि गलतियों से भरी हुई दुनिया है, जो पूर्ण रूप से सही नहीं है, उसमें मेहनत जो करता है, परिश्रम को फल मिलता है, परिश्रम की प्रशंसा होती है, उसको इनाम मिलता है, और जो आलस करता है उसको सज़ा मिलती है। In this admirable fable I apologize for telling something which everyone is politely but inexactly supposed to know. The ant spends a laborious summer gathering its winter store while the grasshopper sits on a blade of grass singing to the sun. In this admirable fable, इस मशहूर कहानी में या इस मशहूर कहानी के बारे में मैं कुछ ऐसा बताना चाहता हूँ और बताने के लिए मैं क्षमा चाहूँगा जिसको लोग पूरी तरह से नहीं जानते हैं। इनएग्जैक्टली सपोज टू नो मतलब ठीक ठीक नहीं जानते हैं, पूरी तरह से नहीं जानते हैं। इस कहानी में ये कहा गया है कि द चींटी जो होती है वो गर्मी भर, पूरी गर्मी मेहनत करती है, परिश्रम करती है और जाड़े के लिए भोजन इकट्ठा करती है, जबकि टिड्डा जो होता है वो धूप का मजा लेता है और घास के पत्तों पर बैठ करके गाना गाता है। Winter comes and the ant is comfortably provided for, but the grasshopper has an empty larder. जब जाड़ा आता है तो चींटी तो आराम से रहती है, लेकिन जो टिड्डा होता है उसका खदान खाली हो जाता है, उसके पास भोजन नहीं रहता है, खाने के पास कुछ भी नहीं रहता है। He goes to the ant and begs for little food. वो चींटी के पास जाता है और उससे थोड़ा भोजन मांगता है। Then the ant gives him her classic answer, और तब चींटी उसे सटीक जवाब देती है। What were you doing in the summer time? तुम गर्मी में क्या कर रहे थे? Saving your presence, I sang, I sang all day, all night. महोदया, मैं गा रहा था, मैंने दिन रात गाना गाया और गाना गाने में ही अपना समय बिता दिया। You sang, why? Then go and dance. तुम गाते रहे, सारा समय तुम गाते ही रहे, क्यों? जाओ जाओ फिर नाचो आप। तो राइटर कहते हैं I do not ascribe it to perversity on my part. मैं इसको अगर अपनी बात करूं तो मैं इसे जिद नहीं मानता हूं, या मैं इस कहानी के उपदेश से पूरी तरह से सहमत ही नहीं हो पाया, मैं इस कहानी से सहमत नहीं हो पाया और ये मेरी जिद नहीं है, but rather to the inconsequence of childhood. ये मैं कह सकता हूँ कि मेरे बचपन में मैं मानसिक रूप से परिपक्व नहीं हो पाया, इसलिए ऐसा हो सकता है, जिसके कारण मेरी जो नैतिक समझ है वो विकसित नहीं हो पाई। That I could never quite reconcile myself to the lesson. और यही कारण रहा कि मैं कभी इस कहानी के जो सीख है उससे खुद को तालमेल नहीं बैठा पाया और पूरी तरह से मैं इससे सहमत नहीं हुआ इस कहानी से। ये कहते हैं राइटर, मैं इस कहानी से पूरी तरह से सहमत नहीं हुआ, लेकिन इसका कारण मेरी जिद नहीं है, बल्कि हो सकता है कि बचपन में मेरी जो मानसिक स्थिति जितनी डेवलप होनी चाहिए थी वो नहीं हो पाई। मैं मानसिक रूप से अपरिपक्व हो गया, मेरा नैतिक समझ विकसित नहीं हो पाया, कम रह गया नैतिक समझ, नैतिक समझ में कमी रही, इसलिए मैं इस कहानी से अच्छी तरह से तालमेल नहीं बैठा पाया, इसको पूरी तरह से समझ नहीं पाया। My sympathy sympathies were with the grasshopper and for some time I never saw an ant without putting my foot on it. Writer कहते हैं कि मेरी सिंपैथी तो हमेशा से टिड्डे के साथ थी और काफ़ी समय तक तो मैंने किसी भी चींटी को पैर से रौंदे बगैर जाने ही नहीं दिया। मतलब बच्चे अक्सर कहते हैं और चींटियों को मारते हैं, अपने पैर के नीचे कुचल देते हैं, तो वो भी कहते हैं कि मैंने भी काफ़ी चींटियों को कुचला है अपने पैरों के नीचे। In this summary and as I have discovered since entirely human fashion, I sought to express my disapproval of prudence and common sense. इस पार्ट, इस कहानी की समरी जो दी गई है, इस समरी में जो मैंने पाया है, जो मैंने खोजा है अपने छोटे से जीवन काल में, इस पूरे ह्यूमन समाज को, मतलब मानव जाति को मैंने जो समझा है, उसमें मैंने ये पाया है कि मेरी जो आदत है, मैं बहुत जल्दी अस्वीकृति प्रकट कर देता हूँ, डिसअप्रूवल, मैं अस्वीकृति प्रकट कर देता हूँ। प्रूडेंस एंड कॉमन सेंस, दूरदर्शिता और जो सहज ज्ञान है, कॉमन सेंस है, उसके प्रति मैं बहुत जल्दी डिसअप्रूवल दे देता हूँ, अस्वीकृति प्रकट कर देता हूँ। वो अपने बारे में बताते हैं राइटर कि मेरा नेचर इस तरह का है। I could not help thinking of this fable when the other day I saw George Ramsay lunching by himself in a restaurant. I could not help thinking of this fable. मैं खुद को रोक नहीं पाया। एक दिन मुझे यह सोचे बिना ना रहा जा सका। जब क्या हुआ कि दूसरे दिन मैंने क्या देखा, जॉर्ज रैमसे नामक एक व्यक्ति को एक रेस्टोरेंट में खुद से लंच करते हुए देखा। तब मैं इस कहानी के बारे में सोचे बगैर नहीं रह पाया। इसका मतलब यह है कि उनका कहने का अर्थ है कि जॉर्ज रैमसे की कहानी भी कुछ ऐसी ही है। I never saw anyone wear an expression of such deep gloom. मैंने इतना ज़्यादा गंभीर, इतना ज़्यादा दुखी किसी इंसान को इससे पहले नहीं देखा था, इतना ज़्यादा उदास इससे पहले नहीं देखा था। He was staring into space. वो क्या कर रहा था? वो स्टेयरिंग कर रहा था, मतलब कि एक घूर रहा था कह सकते हैं, आसमान की तरफ देख रहा था लगातार, आसमान को घूर रहा था कह सकते हैं। He looked as though the burden of the whole world sat on his shoulder. ऐसा लग रहा था उसको देख करके कि पूरी दुनिया का बोझ उसी के कंधों पर है। I was sorry for him, मैं उसके लिए दुखी था। I suspected at once that his unfortunate brother had been causing trouble again. I suspected at once, मुझे तुरंत इस बात की आशंका हुई, सस्पेक्ट किया मैंने कि his unfortunate brother, उसका जो दुष्ट भाई है वही इस बार भी परेशानी का कारण होगा, उसका अभागा भाई। I went up to him and held my held out my hand. मैं उसके पास गया और मैंने अपना हाथ आगे बढ़ाया। मैंने पूछा, how are you, I asked. मैंने पूछा तुम कैसे हो? I am not in hilarious spirit, he answered. उसने उत्तर दिया कि मैं बहुत अच्छा नहीं हूँ। ठीक है, हिलेरियस मतलब होता है मज़ेदार स्थिति, काफ़ी हंसमुख कह सकते हैं या फिर मज़े में जैसे कहते हैं। तो कहा, उसने कहा कि मैं बहुत ज़्यादा खुश नहीं हूँ कह सकते हैं। Is it Tom again? तो राइटर ने कहा क्या फिर से टॉम ने कुछ किया? तो he said yes it's Tom again. हाँ फिर से टॉम की ही वजह से ऐसा हुआ है। तो राइटर कहते हैं why don't you chuck him, why why don't you chuck him. Chuck मतलब क्या होता है? संबंध तोड़ लेना, मतलब जैसे हस्बैंड वाइफ में तलाक होता है वैसे ही संबंध तोड़ने को। अब हस्बैंड वाइफ है तो वहाँ डिवोर्स यूज होता है, लेकिन अगर बाकी रिश्ते हैं तो उसमें चक यूज कर सकते हैं। जैसे ब्रेकअप होता है वैसे ही चक है। तो राइटर ने कहा कि तुम उससे रिश्ता क्यों नहीं तोड़ लेते? You have done everything in the world for him. तुमने तो उसके लिए सब कुछ किया है, दुनिया में कोई भी किसी के लिए जितना कुछ कर सकता है वो सब कुछ तुमने उसके लिए किया है। You must know by now that he is quite hopeless. You must know, तुम्हें जानना चाहिए, तुम्हें ये जानना चाहिए कि <clears throat> वो थोड़ा सा होपलेस है, ये तुम्हें समझ लेना चाहिए। मूर्ख है, मतलब कोई गलती कितनी बार करता है, कितना बार देखोगे, एक बार हुआ, दो बार हुआ, तीन बार हुआ, चार बार हुआ, हर कोई यही कहता है। तो तुम्हें भी ये समझ लेना चाहिए कि उसके पीछे समय बर्बाद करके कोई फ़ायदा नहीं है, ऐसा राइटर ने कहा। I suppose every family has a black sheep. मुझे लगता है कि हर परिवार में एक ऐसा आदमी होता है जो एकदम बेकार होता है, और ऐसा शायद प्रकृति का नियम है। Tom had been a sto sorry sore trial to him for twenty years. Tom जो था वो जॉर्ज रैमसे के लिए बीस सालों से परेशानी का कारण था। बीस सालों से परेशानी का कारण था। सोर ट्रायल मतलब परेशानी का कारण कह सकते हैं, परेशानी का कारण, ठीक है। तो बीस सालों से टॉम जॉर्ज के लिए परेशानी का कारण था। He had begun life decently enough. उसने जीवन तो बहुत ही आराम से और सज्जनता से शुरू किया था। उसने जीवन बहुत ही आसानी से, आराम से और सज्जनता से शुरू किया था, अच्छे ढंग से कह सकते हैं। He went into business, उसने व्यापार किया, मैरिड, शादी की, एंड हैड टू चिल्ड्रन, और दो बच्चे भी हैं उसके। सब कुछ बहुत ही अच्छे से हुआ। The Ramsays were perfectly respectable people and there was every reason to suppose that Tom Ramsay would have a useful and honourable career. The Ramsays were perfectly respectable, मतलब रैमसे जो परिवार था, रैमसे खानदान कह सकते हैं, काफ़ी सम्मानित खानदान था, पूरी तरह से वो लोग अच्छे माने जाते थे, उनको कोई कुछ नहीं कह सकता था, सम्मानित व्यक्ति थे। और सभी लोग ये सोचते थे कि टॉम रैमसे के पास क्या था, एक अच्छा करियर, एक सम्मानित करियर था, क्योंकि कोई कारण नहीं था उसे गलत कहने का। उसने हर कुछ, हर चीज़ अच्छे से किया था। But one day without warning he announced that he did not like work and that he was not suited for marriage. एक दिन उसने बिना चेतावनी के, मतलब अचानक से ये घोषणा कर दी कि वो काम करना पसंद नहीं करता है, और ये भी कहा कि वो शादी के लिए तैयार नहीं था, मतलब उसे शादी नहीं करनी चाहिए थी। He wanted to enjoy himself, वो बस मज़े करना चाहता था। He would listen to no expostulations. He would listen to no expostulation. Expostulation मतलब होता है शिकायत। वो शिकायत नहीं पसंद करना चाहता, वो कोई शिकायत नहीं सुनना चाहता।
He left his wife and his office. उसने अपना ऑफिस छोड़ दिया, अपनी पत्नी को छोड़ दिया। He had a little money and he spent two happy years in the various capitals of Europe. उसके पास कुछ थोड़े पैसे थे तो उसने यूरोप के अलग-अलग जगहों पर दो साल तक अच्छे से समय बिताया। वह काफ़ी मज़े किए। Rumours of his doings reached his relations from time to time. उसके काम की जो अफवाह होती थी, उसके जो करनी होती थी, उसके जो कार्य होते थे, उसके कारनामे कह सकते हैं, समय समय पर उसके रिश्तेदारों के पास पहुंचते रहे। And they were profoundly shocked, और वो लोग बहुत दुखी होते थे भाई, निश्चित रूप से दुखी होंगे। He certainly had a very good time. निश्चित रूप से उसके, उसका समय अच्छा बीत रहा था भाई, बहुत अच्छा था। They shook their heads and asked what would happen when his money was spent. सभी लोग ये सोचते थे, जैसे कहते हैं ना कि अच्छा ठीक है, देखते हैं, टाइम आएगा, अपना टाइम आएगा जैसे कहते हैं। तो सब लोग ये सोचते थे कि जब पैसा ख़त्म हो जाएगा तब क्या होगा। दे सून फाउंड आउट, जल्दी ही सबको इस बात का पता भी लग गया कि जब पैसा ख़त्म होगा तो क्या होगा। ही बोरोड, उसने कर्ज लेना शुरू कर दिया। He was charming and unscrupulous, वो बहुत ही चार्मिंग था, सुंदर था कह सकते हैं। अनस्क्रपलस मतलब कि सिद्धांतहीन था, विदाउट प्रिंसिपल, वो कुछ भी करने के लिए तैयार था, मतलब हद से ज़्यादा आगे जाने के लिए तैयार था। I have never met anyone, I have never met anyone to whom it was more difficult to refuse a loan. I have never met anyone, मैं किसी से भी नहीं मिला हूँ जिसको, to whom it was more difficult to refuse a loan, जिसको लोन देना उसके लिए कठिन हो। मैं किसी व्यक्ति से नहीं मिला। सब लोग उसे कर्ज देने के लिए तैयार हो जाते थे। कहने का मतलब ये है, वो ऐसा था। He made a steady income from his friends and he made friends easily. वो अपने दोस्तों से बहुत ज़्यादा पैसा लेता था और वो दोस्त भी आसानी से बना लेता था। खास बात यह है कि वो दोस्त भी आसानी से बना लेता था और अपने दोस्तों से अच्छा खासा पैसा लेता था। But he always said that the money you spend on necessities was boring. लेकिन वो हमेशा कहता था कि जो तुम आवश्यकताओं और ज़रूरतों पे पैसा खर्च करते हो वो सब बेकार है, उसमें मज़ा नहीं है। The money that was amusing to spend was the money you spend on luxuries.
पैसा खर्च करने में तब मज़ा है जब वो पैसा भोग विलास और विलासतापूर्ण जीवन पर खर्च किया जाए, लग्जरीज पर खर्च किया जाए, वरना सब बेकार है। For this he depended on his brother George, और इसके लिए वो अपने भाई जॉर्ज पर डिपेंड था, निर्भर था। He did not waste his charm on him, और वो अपना जो खूबसूरत चेहरा था, अपना जो आकर्षण था, वो बेकार नहीं करता था, उसने बर्बाद नहीं किया। George was a serious man, George was a serious man and insensible to such enticements. George उसका भाई इसके ठीक अपोजिट था, वो एकदम गंभीर था और इस प्रकार के प्रलोभनों के प्रति वो एकदम उदासीन था। इंटिसमेंट मतलब कि ये सब चीज़ें लग्जरीज उसको आकर्षित नहीं कर पाती थी, वो अपने आप पर कंट्रोल कर लेता था। जॉर्ज वाज रिस्पेक्टेबल, वो सम्मानित व्यक्ति था। Once or twice he fell to Tom's promise promises for amendment and gave him considerable sums in order that he might make a fresh start. एक या दो बार तो वो टॉम के झूठे वादों में फंस गया और उसको अच्छा खासा पैसा दे दिया, ये सोच करके कि अब से वो सुधर जाएगा और नई शुरुआत करेगा। ऐसा हो जाता है। Of these Tom bought a motor car and some very nice jewellery. और उन पैसों से टॉम क्या करता था, गाड़ी खरीदता था, ज्वेलरी खरीदता था, गहने अच्छे अच्छे खरीदता था। But when circumstances forced George to realize that his brother would never settle down, he washed his hand off him. तो एक दो बार तो ऐसा हुआ, लेकिन जब जॉर्ज को परिस्थितियों का एहसास हुआ और उसको ये लगा कि उसका भाई कभी भी नहीं सुधरेगा, तो उसने अपना हाथ खींच लिया। Tom without a qualm began to blackmail him. अब टॉम क्या करने लगा, टॉम उसको ब्लैकमेल करने लगा। उसको कोई संकोच नहीं था। कॉम मतलब कि संकोच करना, यानी कि कह सकते हैं हेजिटेशन। ठीक, उसको कोई इस बात में हेजिटेशन नहीं थी। वो अपने ही भाई को, अपने सगे भाई को ब्लैकमेल करने लगा। It was not very nice for a respectable lawyer to find his brother shaking cocktail behind the bar of his favorite restaurant or to see him waiting on the box seat of taxi outside his club.
जॉर्ज जो था वो बहुत ही सम्मानित वकील था और उसके लिए बहुत अच्छा नहीं था कि वो अपने भाई को अपने फेवरेट रेस्टोरेंट के पीछे बार में जा कर के शराब पीते हुए देखे, शराब के कॉकटेल बनाए और फिर कभी-कभी जा कर के वो उसी के क्लब में, जिस क्लब का वो मेंबर है, अपने भाई को अपने ही क्लब के बाहर टैक्सी में ड्राइवर की सीट पर सवारियों की प्रतीक्षा करते हुए देखे, ड्राइवरी करते हुए देखे। ये सब उसको लिए अच्छा नहीं था और इजी भी नहीं था क्योंकि वो एक सम्मानित वकील था। मतलब कहने का अर्थ है कि उसको ब्लैकमेल करने के लिए अपने भाई को टॉम क्या करता था, जिस रेस्टोरेंट में वो खाना खाने जाता था उसी के पीछे जो बार होता था उसमें जा कर के वो जैसे बैरा होता है वेटर का काम कर लेता था, वहीं पर जा कर के वो टैक्सी का काम करता था और बार बार उसके सामने इस तरह से खुद को लेकर के आता था, प्रेजेंट करता था। Tom said that to serve in a bar और to drive a taxi was perfectly decent occupation. Tom का मानना था कि किसी भी बार में सेवा देना, सर्व करना मतलब कि एक वेटर का काम करना या फिर एक टैक्सी ड्राइवर का काम करना भी एक ठीक और अच्छा जॉब है। But if George could oblige him with a couple of hundred pounds, he did not mind for the honor of the family giving it up. <laughs> लेकिन but if George could oblige him with a couple of hundred pounds, अगर जॉर्ज उसको कुछ एक दो सौ पाउंड दे देता है माफ़ करके, तो वो इस काम को छोड़ने में नहीं माने, मतलब वो परिवार के सम्मान के लिए इस काम को छोड़ देगा और उसको बुरा नहीं लगेगा। <laughs> जॉर्ज पेड। और ऐसा होता था तो जॉर्ज क्या करता था, जॉर्ज उसको पैसे दे देता था। अजीब बात, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। अभी और भी चीज़ें बाकी हैं, आप देखते जाइए। Once Tom nearly went to prison, एक बार तो टॉम मतलब जेल जाते जाते बचा। George was terribly upset, George बहुत ज़्यादा परेशान था। He went into the whole discreditable affair, वो इस पूरे मामले की जड़ तक गया। डिस्क्रेडिटेबल मतलब कि अपमानजनक, मतलब कि वो केस जो था वो काफ़ी बेकार था, एक तरह से कह सकते हैं अपमानजनक था। लेकिन फिर भी अपने भाई के लिए जॉर्ज ने उस केस की गहराई को समझा। Really Tom had gone too far.
अब उसको ये लग रहा था और सच में टॉम बहुत ज़्यादा आगे निकल चुका था, उसको वापस लाना मुमकिन नहीं था। He had been wild, thoughtless and selfish, but he had never before done anything dishonest, by which George meant illegal. He had been wild, वो एक तरह से जंगली हो गया था, मतलब सोचना समझना ही छोड़ दिया था, थॉटलेस हो गया था एंड सेल्फिश, बहुत ज़्यादा स्वार्थी हो गया था। लेकिन उसने कभी भी कोई बेईमानी नहीं की थी जिससे कि जॉर्ज उसको इलीगल समझ सके, मतलब कि संवैधानिक तौर से, कानूनी तौर से गलत साबित कर सके। And if he were prosecuted he would assuredly be convinced. और अगर उसको मतलब दलीलें पेश की जाए, प्रोसिक्यूशन वो होता है जो पक्ष में नहीं विपक्ष में दलील पर पेश करता है। जैसे कोर्ट में आप जानते हैं, आपने देखा होगा मूवीज़ में प्रोसिक्यूशन होता है और एक लॉयर होता है जो क्रिमिनल का या फिर जो मतलब कि कह सकते हैं विक्टिम का लॉयर होता है, वो उसके पक्ष में दलीलें पेश करता है। और जो प्रोसिक्यूशन होता है वो अदालत के पक्ष में या फिर कानून के पक्ष में या पुलिस वालों के साथ उनके पक्ष में दलीलें पेश करता है। तो अगर उसके पक्ष में नहीं, उसके विपक्ष में दलीलें पेश की जाए तब वो कन्विंस हो सकता है, ऐसा उन्होंने कहा। मतलब कि दोषी पाया जाना, अगर जॉर्ज चाह ले और उसके खिलाफ दलीलें पेश करे तो वो दोषी तय था। But you cannot allow your only brother to go to jail. लेकिन कोई भी होगा, आप भी होंगे तो आप अपने अकेले भाई को जेल में तो नहीं भेजेंगे। The man Tom had cheated called Cronshaw was vindictive. The man Tom had cheated, वह आदमी जिसको टॉम ने धोखा दिया था उसका नाम था क्रॉन्सा। वो क्या था? वाज विंडिक्टिव, वो एक बहुत ही ज़्यादा गुस्सैल आदमी था और वो बदला लेना चाहता था। विंडिक्टिव मतलब बदले की भावना से भरा हुआ। He was determined to take the matter to the court. Cronshaw एकदम मन बना चुका था कि वो मामले को कोर्ट में लेके जाएगा। He said, उसने कहा, Tom was a scoundrel, Tom एक कमीना है, दुष्ट आदमी है, एंड शुड बी पनिश्ड, और उसको सज़ा मिलनी ही चाहिए। It cost George an infinite deal of trouble, और इस बात से जॉर्ज को बहुत ज़्यादा, मतलब हद से ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ा। And five hundred pounds to settle the affair, और उस मामले को सुलझाने के लिए 500 पाउंड भी देने पड़े। 500 पाउंड।
I have never seen him in such rage as when he heard that Tom and Crusoe had gone off together to Monte Carlo. I had, I have never seen him in such rage. मैंने इतना गुस्से में उसको कभी नहीं देखा। As when he heard, जब उसने सुना कि Tom and Crusoe had gone off together to Monte Carlo, Tom और क्रांसा दोनों मिले हुए थे और दोनों मोंटी कार्लो भाग गए। <laughs> मतलब कि ये टॉम की ही चाल थी, उसने ही क्रांसा को भड़काया था और साथ में मिलकर के प्लान किया था कि जॉर्ज से पैसे लेंगे और पैसे लेने के बाद दोनों मोंटी कार्लो भाग गए। The moment they cashed the cheque, जिस पल उनको मतलब चेक को कैश करने का मौका मिला और जैसे ही उन्होंने चेक को भजाया वो मोंटी कार्लो चले गए। They spend a happy month there, और वहाँ पर उन्होंने महीनों तक ऐश किया। <laughs> हद है भाई, अभी तो देखिए उसकी मतलब कहानी भी बाकी है, पिक्चर अभी बाकी है। फॉर ट्वेंटी इयर्स, बीस सालों तक Tom raced and gambled, philandered with the prettiest girl, danced, ate in the most expensive restaurant and dressed beautifully. बीस सालों तक टॉम ने रेस लगाया, जुआ खेला, फ्लर्ट किया सुंदर लड़कियों के साथ, मतलब कि काफ़ी अच्छा जीवन बीता, एक तरह से जैसे हिप्पी का जीवन। नाचा गाया, खूब महंगे महंगे होटलों में खाना खाया, महंगे महंगे कपड़े पहने, सुंदर सुंदर कपड़े पहने। He always looked as if he had just stepped out of a bandbox. वो हमेशा ऐसा लगता था कि जैसे वो किसी खजाने में से निकला है, मतलब कि बहुत ही सुंदर दिखाई देना चाहता था, हमेशा चुस्त और सुंदर दिखाई देता था। खुद को इस तरह से वो पेश करता था, रखता था। Though he was forty six, you would never have taken him for more than thirty five. जबकि वो छियालीस साल का था, लेकिन आप कभी भी उसे पैंतीस से ज़्यादा नहीं आंकते, मतलब देखने से वो हमेशा पैंतीस साल का लगता था, जबकि वो छियालीस का था। He was a most amusing companion and though you knew he was perfectly worthless, you could not but enjoy society. He was a most amusing companion, वो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार साथी था, मनोरंजक साथी था, मतलब जिसके साथ रहता था उसको खुश रखता था। जबकि आप ये जानते थे ही वाज परफेक्टली वर्थलेस, वो पूरी तरह से बेकार था, लेकिन फिर भी ये जानते हुए कि वो पूरी तरह से बेकार है, आप उसके साथ रह करके खुश रहेंगे, ऐसा आदमी था। मतलब उसके अंदर क्वालिटी तो थी। <laughs> He had high spirit and unfailing gaiety and incredible charm.
उसका जो आत्मविश्वास था ना वो बहुत ज़्यादा था, हाई स्पिरिट, और सभी को खुश रखने वाला साथी था। वो अपने विश्वास को, अपने विचारों को हमेशा ऊंचा रखता था, हमेशा खुश रहता था और अपने आकर्षण को ना हमेशा बनाए रखता था। बहुत ज़्यादा वो आकर्षित दिखता था, आकर्षक दिखता था। I never grudged the contribution he regularly levied on me for the necessities of his existence. I never grudged the contribution. मैंने अपने जीवन की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए जब वो नियमित रूप से भी मुझसे कुछ पैसे वसूल कर लेता था, तब भी इन बातों की कभी शिकायत नहीं थी। मैंने कभी शिकायत नहीं की कि वो मुझसे नियमित रूप से पैसे लेता था, धन वसूलता था। I never lent him fifty pound without feeling that I was in his debt. मैंने कभी उसको पचास पाउंड भी नहीं दिए होंगे बिना ये सोचे कि मैं उसका कर्जदार हूँ। मतलब जब भी मैं उसको पैसे देता था तो मुझे लगता था कि मैं उसी का कर्जदार हूँ। Tom Ramsay knew everyone and everyone knew Tom Ramsay. Tom Ramsay सबको जानता था और हर कोई टॉम रैमसे को जानता था। You could not approve of him but you could not help liking him. आप उसको सही तो नहीं मानेंगे, आप उसको सही नहीं मानेंगे, लेकिन फिर भी आप उसको पसंद करना नहीं छोड़ सकते हैं। आप उसको पसंद किए बिना नहीं रह सकेंगे। ऐसा था टॉम रैमसे। बेचारा George, poor George, only a year older than his scapegrace brother, looked sixty. बेचारा जॉर्ज सिर्फ एक साल बड़ा था अपने कमीने भाई से। स्केपग्रेस, कमीना है, निकम्मा कह सकते हैं, निकम्मा सही रहेगा, निकम्मा भाई मतलब कि टॉम। टॉम से एक साल बड़ा था, लेकिन वो सिक्सटी का दिख रहा था, सिक्सटी का। अब आप यहाँ देख सकते हैं कि टॉम कितने का था। टॉम था फोर्टी सिक्स का, जबकि वो दिखता था थर्टी फाइव का, इससे एक साल बड़ा।
मतलब कि 47। अब देखिए जॉर्ज 47 का था लेकिन वो दिख रहा था 60 का। He had never taken more than a fortnight holiday in the year for a quarter of century. Quarter of a century मतलब 25 साल। सेंचुरी में 100 साल होते हैं तो क्वार्टर ऑफ ए सेंचुरी मतलब 25 साल। He had never taken more than a fortnight holiday. उसने 25 सालों के अपने काम में, मतलब करियर में जो उसने काम किया उसमें 15 दिन से ज़्यादा छुट्टी नहीं ली थी। He was in his office every morning at 9:30. वह साढ़े नौ बजे अपने ऑफिस में होता था and never left till 6, और छः बजे से पहले ऑफिस से नहीं निकलता था। He was honest, industrious and worthy. वो ईमानदार था, मेहनती था और योग्य भी था। He had a good wife to whom he had never been unfaithful, even in tough and for even in thoughts, sorry tough नहीं। उसके एक अच्छी पत्नी थी जिसको कभी सपने में भी धोखा नहीं देना चाहता था, कभी नहीं। And four daughters to whom he was the best of fathers. और उसकी चार बेटियां थीं जिनके लिए वो सबसे अच्छा पिता था। He made a point of saving in saving a third of his income and his plan was to retire at 55. A little house. He made a point of saving a third of his income. उसने अपने इनकम का एक तिहाई भाग सेव करने का प्लान बनाया था, सोचा था। और उसने एक और प्लान बनाया था कि वो 55 तक रिटायर हो जाएगा और तब उसके पास अ लिटिल हाउस, एक छोटा सा घर होगा इन द कंट्री, गांव साइड में, विलेज साइड में, where he propose to cultivate his garden and play golf, जहाँ पर वो अपना खुद का बगीचा लगाएगा और गोल्फ खेलेगा। His life was blameless. उसका जो जीवन था वो ब्लेमलेस था, उस पर किसी भी तरह से कोई शक नहीं कर सकता था, कोई दाग धब्बा नहीं था, मतलब कि वो बहुत ही साफ सुथरा जीवन जिया था उसने। He was glad that he was growing old because Tom was growing old. वो खुश था, जॉर्ज खुश था क्योंकि वो बूढ़ा हो रहा है, इसलिए नहीं कि वो बूढ़ा हो रहा है, ज़्यादा खुश इसलिए था क्योंकि अब टॉम भी बूढ़ा हो रहा है, जब बूढ़ा होगा तब उसको प्रॉब्लम होगी। Tom was growing old too, Tom भी बूढ़ा हो रहा था इसलिए उसको ज़्यादा खुशी थी। He rubbed his hand and said, वो अपना हाथ मलता था और कहता था कि it was all very well when Tom was young. जब टॉम नौजवान है तब तो सब कुछ ठीक है, सब कुछ ठीक है जब तक नौजवान है, एंड गुड लुकिंग और देखने में अच्छा है। But he is only a year younger than I am, लेकिन वो सिर्फ मुझसे एक साल छोटा है, तो अगर मैं बूढ़ा हूँ तो वो भी बूढ़ा होगा। In 4 years he will be 50, और 4 साल में वो 50 साल का हो जाएगा।
He won't find life so easy then, तब उसको जीवन इतना आसान नहीं मिलेगा, ऐसा वो सोच रहा था बस। उसे क्या पता था कि ज़िंदगी कहाँ ले जा रही थी। I shall have thirty thousand pounds by the time I am fifty. जब मैं पचास साल का होऊँगा तब मेरे पास थर्टी थाउजेंड पाउंड होंगे, तीस हज़ार पाउंड होंगे for twenty five years. I have said that Tom would end in the gutter. पच्चीस सालों से मैंने ये कहा है कि अब टॉम का जो अंत होगा ना वो गटर में होगा, नाली में होगा, गंदी नाली में। And we shall see how he likes that. और हम देखेंगे कि उस अपने अंत को वो कैसे पसंद करता है। We shall see if it really pays best to work or be idle. और हम देखेंगे कि if it really pays best to work, जो काम करता है, मेहनत करता है, उसको उसका इनाम मिलता है, या फिर जो आलसी है उसको। Poor George, I sympathised with him. बेचारा जॉर्ज, मैं उसके साथ सिंपैथी रखता हूँ, सहानुभूति रखता हूँ। I wondered now as I sat down beside him. I wondered now, मैं अभी आश्चर्यचकित हूँ कि मैं उसके साथ बैठा हूँ। What infamous thing Tom had done. कितना इनफेमस थिंग मतलब कि अप्रचलित कह सकते हैं, जो कोई नहीं करता है, ऐसा काम टॉम ने किया था। George was evidently very much upset. George भी अब बहुत ज़्यादा अपसेट था, दुखी था। Do you know what's happen now, he asked me. George ने मुझसे पूछा, यानी कि राइटर कह रहे हैं मुझसे पूछा जॉर्ज ने कि क्या आप जानते हैं कि अब टॉम ने क्या किया। I was prepared for the worst. मैं सबसे बुरे दिनों के लिए तैयार था। I wondered if Tom had got into the hands of of the police at last. I wondered if Tom had got into the hands of police at last. मुझे लग रहा था, मैं आश्चर्यचकित था कि क्या कहीं टॉम को पुलिस ने तो नहीं पकड़ लिया। George could hardly bring himself to speak. George बहुत ही मुश्किल से बोल पा रहा था, मतलब वो बोल ना पा रहा था। और राइटर कह रहे हैं कि मुझे तो उम्मीद थी कि अब बहुत बुरा हुआ होगा, क्योंकि अब समय काफ़ी विपरीत था। You are not going to deny that all my life I have been hard working, decent, respectable and straightforward. आप इस बात से इनकार नहीं कर सकते कि मैं अपने पूरे जीवन में एक मेहनती इंसान रहा हूँ, एक सज्जन इंसान रहा हूँ, सम्मानित इंसान रहा हूँ और हमेशा आगे बढ़ने वाला, आगे की तरफ सोचने वाला इंसान रहा हूँ। After a life of industry and thrift, I can look forward to retiring on a small income in gilt security. और इतना मेहनत और परिश्रम करने के बाद अपने जीवन में मैं आगे देख सकता हूँ कि मैं रिटायर होऊंगा तो मेरे पास कुछ पैसे होंगे और सिक्योरिटी होगी। ऐसा नहीं होगा कि मेरा लाइफ अनसर्टेन होगा। मैंने सब कुछ प्लान करके रखा हुआ है, ऐसा कहने का मतलब था उसका। ये सब बातें बता रहा है जॉर्ज, टॉम का भाई। ठीक, वो कहता है I have always done my duty in that state of life in which it has pleased Providence to place me. मैंने जीवन के उस स्थिति में हमेशा अपना कर्तव्य निभाया है, अपना फ़र्ज़ निभाया है, अपना काम किया है, जिससे क्या होगा कि परमात्मा मुझे स्थान देंगे। ट्रू, राइटर कहते हैं कि हाँ सही है। And you cannot deny that Tom has been an idle, worthless, dissolute and dishonorable rogue. और आप इस बात से भी मना नहीं कर सकते हैं कि टॉम एक आलसी व्यक्ति का जीवन जिया है और बेकार व्यक्ति का जीवन जिया, धोखाधड़ी करने वाला और असम्मानित जीवन जिस पर कोई भी उंगली उठा सकता है, ऐसा जीवन जिया है। If there were any justice he would be in the workhouse. If there were any justice, अगर कहीं भी न्याय है तो उस न्याय के लिए, न्याय की वजह से वो जेल में होगा। यहाँ पर वर्क हाउस का मतलब है जेल, ठीक है। ट्रू, राइटर कहते हैं हाँ ये भी सही है। George grew red in the face. George का चेहरा लाल हो गया था, मतलब वो काफ़ी गुस्सा था। उसने कहा, a few weeks ago he became engaged to a woman old enough to be his mother. A few weeks ago, कुछ हफ्ते पहले उसने एक ऐसी औरत से शादी किया है जो कि उसकी माँ की उम्र की है, इतनी ज़्यादा बूढ़ी है। And now she has died. और अब देखो कुछ ही हफ्ते बाद वो मर भी गई। And left him everything she had, और उसके लिए अपना सब कुछ छोड़ करके चली गई। Half a million pound, a yacht, a house in London and a house in the country. आधा मिलियन पाउंड, पाँच लाख पाउंड काफ़ी होता है। एक याक, पानी वाला जहाज, लंदन में एक घर और एक विलेज एरिया में।
जॉर्ज इसी वजह से गुस्सा था। George Ramsay beat his clenched fist on the table. उसने यानी कि जॉर्ज ने अपना मजबूत मुट्ठा, मतलब कि काफ़ी मजबूती से बंधा हुआ मुट्ठा टेबल पर मारा। It's not fair, I tell you, it's not fair, damn it, it's not fair. ये ठीक नहीं है, ये बिल्कुल ठीक नहीं है, मैं आपको कह रहा हूँ कि ये ठीक नहीं है, ये ठीक नहीं है, ये सही नहीं है। It could not help it, I could not help it, मैं इसमें कुछ नहीं कर सकता हूँ। राइटर ने कहा कि मैं इसके लिए कुछ नहीं कर सकता हूँ। I burst into a shout of laughter as I looked at the George wrathful face. जैसे ही मैंने जॉर्ज के गुस्से से भरे हुए चेहरे को देखा तो मुझे जोर की हंसी आ गई, ठहाका लेकर के हंसने लगा। बस्ट इनटू लाफर मतलब कि जोर से हंसना, ठहाका लेकर के हंसना कह सकते हैं आप, जैसे ठहाका लेकर हंसना, ठीक है। तो I rolled in my chair, वो अपने कुर्सी पर ही रोल करने लगे, झूलने लगे। I very nearly fell on the floor. मैंने मतलब महसूस किया कि मैं, मैं गिर ही गया होता हंसते हंसते, इतना ज़्यादा हंस रहे थे, इतना जोर जोर से। George never forgave me, George मुझे इसके लिए कभी माफ़ नहीं करेगा क्योंकि वो समझेगा कि मैं उसका मजाक उड़ा रहा था। But Tom often ask me to excellent dinners in his charming house in Mayfair. लेकिन टॉम जो था वो अक्सर मुझे शानदार रात के खाने के लिए अपने सुंदर मेफेयर के घर में कहता है। And if he occasionally borrows a trifle for from me, that is merely force of habit. और अगर उसने मुझसे कुछ उधार लिया हो, कुछ पैसे उधार लिए हो, तो उसकी बस आदत है, आदत की वजह से। It is never more than sovereign, उससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। It is never more than a sovereign. उसने कुछ पैसों से ज़्यादा मुझसे मतलब ज़्यादा उधार नहीं लिया है, ये कह सकते हैं। तो इस तरह से राइटर के बताने का मतलब था, राइटर को मतलब इस कहानी के माध्यम से वो ये मैसेज देना चाहते थे कि कभी-कभी ऐसा होता है कि आलसी व्यक्ति भी मज़े में जीता है, लेकिन ऐसा बहुत कम होता है, ये भी है। Thank you very much. पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।